नमस्कार दोस्तों, rajasthan board ने आपके कक्षा आठवीं के लिए model paper जारी कर दिए हैं। तो आज की वीडियो में हम आपका जो हिंदी का model paper है उसको पूरा सॉल्व करने वाले हैं और उसका जो सॉल्यूशन है वो आपको इसी पेपर में लिखा हुआ मिल जाएगा, जिसे आप देख सकते हो। यानी कि आपको ऐसे आप जो है आपके पास अगर model paper आ गया है, आ, हमारा Teligram Channel है वहाँ पर हमने इसकी पीडीएफ शेयर कर दी है, तो आप वहाँ से प्राप्त कर लेना। तो वहाँ से प्राप्त करके और इसमें आप अपना जो model paper है उसमें आंसर लिख लेना और समझ लेना कि किस तरीके से आपके अभी जो मार्च 2023 में परीक्षा होगी उसमें किस तरीके का पेपर आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो 2023 के लिए ये model paper जारी किए हैं। इनमें आपके 80 नंबर का पेपर आएगा, है ना, और अढ़ाई घंटा आपको समय मिलेगा। इस अढ़ाई घंटे में आपको अस्सी नंबर का पेपर सॉल्व करना है। तो देख लेते हैं किस तरीके से क्वेश्चन आपके देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपके अबसद वाले जो क्वेश्चन है, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के या बहु चयनात्मक जो प्रश्न हैं वो आपके रहने वाले हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा है, वर्ष पर्यंत बदलने वाली ऋतुओं में से किस ऋतु के लिए ऋतुराज शब्द का प्रयोग हुआ है? यानी कि जो ऋतुराज शब्द हैं वो आपकी कविता में किसके लिए कहा गया है? तो जो अपनी बसंत ऋतु है, यानी कि स वाला इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बसंत ऋतु के लिए ऋतुराज शब्द का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर स इसमें आपको भर देना है। वहाँ पर अपनी जो आंसर कॉपी आपको मिलेगी उसमें आपको लिखना है स, ठीक है। इस तरीके से मतलब आपका पेपर रहने वाला है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, चिड़िया जब घोंसला बनाती है तब वो अपनी चोंच से किस चीज़ को दबाकर ले जाती दिखाई देती हैं? तो वो क्या ले जाती हैं? तिनके ले जाती है ना। ईंट, पानी ये तो ले जाएगी नहीं, तिनके ले जाती हैं, क्योंकि उनका जो घर होता है यानी कि घोंसला होता है वो किससे बनता है? तिनकों से बनता है। इसीलिए वो अपनी चोंच में क्या ले जाती हैं? तिनके ले जाती हैं। तो ब आपको यहाँ पर भर देना है। तीसरा क्वेश्चन है, पुडुकोट्टई यानी कि जो ये स्थान है वो तमिलनाडु में है। तो यहाँ की जो महिलाएं हैं उनके लिए कौन सा कार्य सामाजिक आंदोलन बन गया था? यानी कि वो सभी यहाँ की जो महिलाएं हैं उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया था? तो उन्होंने साइकिल चलाना, साइकिल चलाना उन्होंने शुरू कर दिया था। तो इसमें भी ब अपना करेक्ट हो जाएगा, तो इसमें भी ब अपन को लिख देना है। फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है हमसे कि मोहन चूड़ियाँ बेचने का कार्य करता है, बिल्कुल करता है, हमने कहानी पढ़ी है। तो आपको ये बताना है कि मोहन का पेशा यानी कि उसका जो काम है वो क्या कहलाएगा? तो वो कहलाएगा यहाँ पर लोहारी तो बिल्कुल नहीं कहलाएगा, क्योंकि ये लोहार जो होते हैं उनका काम कहलाता है लोहारी। जो सुनार हैं उनका काम वो कहलाता है सुनारी, और ये सुधारी कुछ सुधार करने वाले होते होंगे तो उनका काम कहलाता है सुधारी, यानी कि ये भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? मनिहारी लिख देंगे ना, तो यहाँ पर अपना द करेक्ट हो जाएगा। अपना पांचवा क्वेश्चन है, हिंदी सिनेमा में आलम आरा। आलम आरा क्या है? एक फिल्म का नाम है आलम आरा। तो ये जो फिल्म है इसमें अपना, इसने अपना महत्वपूर्ण स्थान ये रखती हैं। इसका आपको कारण बताना है कि क्यों रखती है। तो इसका कारण आपको बताना है, जिसमें जो कारण है वो अपना हो जाएगा, क्योंकि ये अपनी मतलब पहली बोलती फिल्म थी अपने भारत की, है ना। मतलब पहले जो फिल्म होती थी वो उनमें सिर्फ फ़ोटो दिखते थे और वो जो व्यक्ति होते थे उस फिल्म उस फिल्म में वो बोलते नहीं थे। लेकिन ये जो फिल्म है पहली बार आलम आरा फिल्म आई और इसमें जो इंसान थे वो बोलने लग गए, ठीक है। यानी कि उनकी अपन को आवाज़ आने लगी। तो पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। तो इसीलिए अपना अ वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और अपन को यहाँ पर लिख देना है अ। आगे बढ़ते हैं, छठा क्वेश्चन हमसे पूछना है कि कृष्ण की चोटी बढ़ाने के लिए जो माता यशोदा हैं, मैया हैं, उन्हें क्या क्या खिलाती हैं? तो वो खिलाती हैं उन्हें माखन बिल्कुल खिलाती हैं, दूध भी खिलाती हैं, मतलब पिलाती हैं, रोटी खिलाती हैं, यानी कि सभी वो काम करती हैं उनकी चोटी बढ़ाने के लिए, है ना। तो उपयुक्त सभी यहाँ पर सही हो जाएगा और द हमें ऑप्शन में भर देना है। आगे क्वेश्चन है, योगेश ने गाय की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बाजी लगाई दी। अब ये इसने अंडरलाइन कर रखी है ना इस इन शब्दों के लिए, इन वाक्यों के बीच में, तो ये कह रहा है कि ये जो मुहावरा है इसका अर्थ आपको बताना है। प्राणों की बाजी लगा दी, तो इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा साहसपूर्ण काम करना, यानी कि बहुत ही ज़्यादा साहसपूर्ण काम करना, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो स अपन को ऑप्शन में भर देना है। आठवां क्वेश्चन है, राम ने टोपी पहनी। अब ये जो टोपी शब्द है इसका बहुवचन बताना है। तो बहुवचन आप सभी ने पढ़े होंगे, तो टोपी का बहुवचन क्या हो जाएगा? टोपियाँ हो जाएगा। तो स इसमें करेक्ट हो जाएगा और फिर हमें ऑप्शन में स भर देना है। तो इस तरीके से आपको बहुचयना चयनात्मक या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन या फिर अबसद के इनको कह सकते हैं, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और जो भी आपको ऑप्शन सही लगे उसको आपको कोष्ठक में यहाँ पर भर देना है, ठीक है। और ये जो अपना टेलीग्राम यूट्यूब चैनल है इसको आपको आगे भी model paper मिलेंगे, कई सारे सॉल्यूशन वगैरह मिलेंगे, तो इसके लिए इसको सब्सक्राइब जरूर करें। लाल बटन में आपको इस तरीके से S U B C R I इस तरीके से लिखा हुआ है ना, इस दाएं हाथ की तरफ, तो उसको दबा दो आप, उसको सब्सक्राइब कर दो, ठीक है ना। अब इस तरीके से कुछ क्वेश्चन तो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के रहने वाले हैं और कुछ क्वेश्चन अब आपको लिखने होंगे, ठीक है, जो दो दो नंबर के रहने वाले हैं, वो सभी एक एक नंबर के थे। तो देखते हैं दो दो नंबर में किस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। जैसे यहाँ पर पहला है, हरे हरे ये पात डालियाँ कलियाँ कोमल गात, ये कविता है। तो ध्वनि जो कविता है, कविता का नाम है ध्वनि, तो इस कविता की इन पंक्तियों के अनुसार हरे हरे ये पात क्या अर्थ है, मतलब ये जो हरे हरे पात हैं क्या मतलब है, ये कहने की कोशिश कर रहा है। तो हरे हरे का मतलब क्या होगा, हरा हरा, और ये पात यानी ये पत्तियाँ, तो हरी हरी पत्तियाँ यानी कि पत्तियों की, पत्तों के लिए विशेषण शब्द विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहे हैं। यानी कि जो पत्ते हैं, पत्ते, पत्तों के लिए ये क्या कर रहे हैं, हरे हरे, यानी कि पत्तों की विशेषता क्या हो गई, हरा कलर हो गई, है ना। पत्तियां कैसी हैं, हरी हैं पत्तियां, तो मतलब जैसे सूख गई तो फिर भूरी भी हो सकती हैं, यानी कि ये पत्तों की विशेषता बता रहा है। क्या बता रहा है ये, ये जो हरे हरे शब्द हैं ये पत्तों की विशेषता बता रहा है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया है कि पत्तों के लिए विशेषण के रूप में ये जो हरे हरे हैं ये प्रयुक्त हो रहा है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, यानी कि ये व्याकरण के कुछ क्वेश्चन हैं जो आपसे पूछेंगे। जिस प्रकार फिल्म में कार सब कार प्रत्यय लगाकर आ, फिल्म कार बनाते हैं, इसी प्रकार कार प्रत्यय लगाकर दो नए शब्द बनाने हैं। यानी कि सिंपल सी बात है, कार प्रत्यय लगाकर आपको दो नए शब्द बनाने हैं फिल्मकार के अलावा, क्योंकि फिल्मकार तो इसने यहीं पर दे दिया है। प्रत्यय देखो दोस्तों दो शब्द होते हैं, एक तो होता है उपसर्ग होता है, ठीक है ना, एक तो क्या होता है उपसर्ग होता है और एक होता है प्रत्यय, है ना। तो उपसर्ग जो होते हैं वो तो लगा दें शब्द के आगे, और ये जो प्रत्यय होता है इसको लगाते हैं हम पीछे। अब कैसे इनको याद रखेंगे, तो इनको हम याद रखेंगे, देखो इसमें आ रहा है प्रत्यय यानी कि प आ रहा है, तो प से अपना हो जाएगा पीछे, पीछे में भी क्या है प है, तो इन दोनों को रिलेट कर लेना कि प से पीछे और प से प्रत्यय, यानी कि प्रत्यय को हम लगाते हैं शब्द के पीछे और फिर बाकी क्या बच गया उपसर्ग, तो उपसर्ग को हम लगा देंगे आगे, ठीक है। प्रत्यय को लगाते हैं पीछे और उपसर्ग को लगाते हैं आगे। तो अब यहाँ पर क्या हमसे पूछा है, प्रत्यय पूछा है, तो प्रत्यय ये जो कार शब्द है इसको हम कहाँ पर लगाएंगे, पीछे लगाएंगे, ठीक है ना। तो जैसे चित्रकार हो गया, कलाकार हो गया, ये हमने कार कार पीछे लगा दिया ना, और इनसे हमने दो नए शब्द बना लिए। इसी तरीके से आपको इस, अगर इस तरीके से आपने लिख दिया तो आपको दो नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, दिए गए व्यक्तिवाचक संज्ञा जो शब्द हैं उसका वाक्य में प्रयोग करिए। जैसे जयपुर है, इसका हमें वाक्य में प्रयोग करना है, तो इसको क्या कर देंगे, रवि जयपुर गया, ठीक है ना। इस तरीके से आपको लिखना है। अब जयपुर आ गया ना यहाँ पर, इस तरीके से। फिर है गोविंद, गोविंद का लिख देंगे कि गोविंद बुद्धिमान बालक है, मतलब ऐसे कुछ भी है ना। गोविंद भी कर देंगे हम जयपुर गया, गोविंद ना मतलब अच्छा पढ़ता है, इस तरीके से कुछ भी करना है, हमें वाक्य बनाना है बस उसका। तो इस तरीके से आपको दो नंबर मिल जाएंगे। फिर यहाँ पर बारहवां क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, साइकिल चलाने से कोई दो लाभ लिखिए कि अगर हम साइकिल चलाते हैं तो उनसे हमें क्या क्या लाभ होता है। पहला लाभ हमें होता है कि हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, है ना। अब अगर हम साइकिल चलाएंगे तो उससे हमारा स्वास्थ्य ठीक रहेगा। और दूसरा हमें यहाँ पर लिख देंगे कि भाई अगर साइकिल, साइकिल जो है उससे हम व्यवसाय भी तो कर सकते हैं। जैसे हमने साइकिल वाला पार्ट पढ़ा है ना, वो महिलाओं वाला जिसका भी हमने क्वेश्चन भी देखा है, तो वो महिलाएं साइकिल से व्यापार भी तो करती थी, है ना। तो इस तरीके से हम व्यवसाय भी कर सकते हैं साइकिल के द्वारा, है ना। तो इस तरीके से दो फायदे हमें लिख देना है। तेरहवां क्वेश्चन है, इसको हटा लेते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है, दिन प्रति हानि होती गोरस की। यहाँ पर ये पद दिया हुआ है, तो गोरस शब्द का अर्थ आपको बताना है। गोरस शब्द का मतलब क्या है इस पंक्ति में। तो दूध से बने हुए जो भी पदार्थ होते हैं जैसे दही, दूध, मक्खन, ये सभी, तो इनको हम क्या कहते हैं, गोरस कहते हैं, ठीक है ना। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से याद कर लेना। गवरिया को टोपी बनवानी थी इसलिए वो किस किस के पास गई। तो गवरिया वाला जो पार्ट है उसमें गवरिया वो जो चिड़िया होती हैं वो किस किस के पास जाती हैं टोपी बनाने के लिए, बनवाने के लिए। तो वो जाती है दुनिया के पास पहले, फिर उसके बाद कोरी के पास, उसके बाद बुनकर के पास, और उसके बाद उसके बाद दर्जी के पास। तो सभी को आपको याद कर लेना है, इन चारों व्यक्ति, चारों जो व्यवसायी हैं इनका नाम आपको याद कर लेना है कि इन चारों के पास वो गवरिया गई थी अपनी टोपी बनवाने के लिए। पंद्रहवां क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, कि सड़क पर चलने के लिए आपको यातायात जो संकेत हैं, जैसे हम सड़क पर चलते हैं तो वो कई सारे बोर्ड लगे होते हैं ना, तो उनकी ये बात कर रहा है। तो संकेतों के चिन्ह बनाकर, तो उनके चिन्ह भी बनाना है और फिर उनका अर्थ भी आपको लिखना है। चार सौ चार ही चिन्ह बनाने हैं और चार का ही आपको अर्थ लिखना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया, अगर ऐसा साइन दिखे आपको, ऐसा दिखे चित्र दिखे, तो इसका मतलब हो गया हो गया दाहिने दाहिना मोड़। ये क्या है? दाहिना मोड़। ये दाएं हाथ की तरफ मुड़ा हुआ है ना, इसका मतलब दाहिना मोड़। ये है बायां मोड़, यानी कि बाएं हाथ की तरफ मुड़ा हुआ है तो बायां मोड़। उसके बाद यहाँ पर है ये दाहिना घुमावदार, भाई ये दाएं तरफ की वो कर घूम रहा है ना, इसको हमने लिख दिया दाहिना घुमावदार। और ये बाएं हो बाएं हाथ की तरफ मुड़ रहा है तो इसको हमने क्या लिख दिया, बायां घुमावदार मोड़। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन वहाँ पर पूछ सकता है। तो थोड़े बहुत सिंपल सिंपल चित्र आप एक बार देख लेना अपनी किताब में और फिर आपसे अगर पूछ ले तो लिख देना। सोलहवां क्वेश्चन है दीवानों की हस्ती, जो पाठ है ना उसी के आधार पर हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि दीवानों की मस्ती, सॉरी हस्ती नहीं मस्ती, पाठ के आधार पर बताना है कि हमें संसार को क्या देना और क्या लेना है। हमें संसार से संसार को क्या देना है और संसार से क्या लेना है। तो हमें जो है संसार से संसार को मतलब अभावग्रस्त जो खुशियों से वंचित लोग हैं, मतलब जो दुखी लोग हैं जिनके पास काफ़ी कुछ नहीं है, अभावग्रस्त हैं, तो वो जो लोग हैं उनके दुखों को तो लेना है। मतलब कैसे लेंगे, जैसे मतलब वो उनको उनके जो भी दुख हैं उनको हमें हल करना है, है ना, और उन्हें खुशियाँ देनी है। अब जब हम उनके दुखों को हल करेंगे तो उन्हें खुशी अपने आप हो जाएगी, ठीक है ना। तो यही संसार को हमें देना है और लेना है, यानी कि उनके दुखों को लेना है और क्या देना है, उन्हें खुशियाँ देना है। तो बस ये दो चीज़ें आप याद कर लो, उनसे उनके जो दुख हैं उनको तो लेना है और उन्हें क्या देना है, खुशियाँ देनी है। इस तरीके से आप याद कर लेना। उसके बाद यहाँ पर पर्यायवाची शब्द आपको पूछे हैं, पर्यायवाची शब्द भी लिखने हैं और उसके बाद में उनका वाक्य में प्रयोग भी करना है और इस तरीके से चार नंबर आपको मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर क्या पूछा है, इसने पूछा है बादल शब्द, तो बादल का पहले तो पर्यायवाची, तो मेघ यहाँ पर मैंने अंडरलाइन कर रखा है। मेघ क्या होता है, बादल का पर्यायवाची। अब मेघ का आपको वाक्य में भी प्रयोग करना है। जैसे आज मेघ रहित आकाश, यानी कि आज आकाश में मेघ नहीं है, मेघ का मतलब बादल, वर्षा नहीं आएगी इसलिए वर्षा नहीं होगी। भाई आकाश में बादल ही नहीं है तो फिर वर्षा कहाँ से होगी। इस तरीके से मतलब कुछ भी आपको वाक्य बनाकर प्रयोग कर लेना है। उसके बाद में कमल का पर्यायवाची यहाँ पर होगा सरोज। क्या होगा दोस्तों, सरोज कमल का पर्यायवाची हो जाएगा। तो इसका वाक्य में प्रयोग कर दिया कि उद्यान में सरोज खिले हुए हैं। सरो, सरोज का मतलब क्या हो गया, कमल खिले हुए हैं। उसके बाद में आँख, आँख का पर्यायवाची क्या हो गया, नयन। तो राम के नयन बहुत सुंदर है, इस तरीके से वाक्य में प्रयोग कर दिया। उसके बाद में पेड़, तो पेड़ का पर्यायवाची होगा वृक्ष। तो यहाँ पर है हमारे यहाँ अच्छे फलदार वृक्षों की कमी है, तो हमारे गांव में भाई अच्छे फलदार वृक्ष नहीं है, तो मैंने यहाँ पर इसका वाक्य में प्रयोग कर दिया। तो इस तरीके से आपको वाक्य में प्रयोग करने के लिए वहाँ पर देखने को मिलेंगे।
अगला क्वेश्चन है, कबीरदास जो हैं, कबीर जो हैं घास की निंदा करने से क्यों मना करते हैं? कबीरदास जी वाला जो पाठ पढ़ा है उसमें उन्होंने बताया है कि हमें घास की निंदा नहीं करनी चाहिए। तो अब आपको बताना है कि क्यों उन्होंने ऐसा क्यों कहा है कि घास की निंदा नहीं करनी चाहिए, ये आपको उस दोहे के आधार पर बताना है और चार नंबर आपको पा लेना है। तो घास की निंदा करने के लिए उन्होंने इसलिए मना किया है क्योंकि उस घास का छोटा सा तिनका, वो जो घास है उसका छोटा सा तिनका भी अगर उड़कर हमारी आंख में पड़ जाए तो आंख में किरकिरी कर देता है और बेचैनी सा मतलब बेचैनी ला देता है, यानी कि हमें परेशान कर सकता है उसका एक छोटा सा तिनका भी, ठीक है ना। तो इसीलिए घास की निंदा नहीं करनी चाहिए कबीर के अनुसार। इस तरीके से आपको लिख देना है। अगला क्वेश्चन उन्नीसवां क्वेश्चन पूछ रहा है, बच्चों के उधम मचाने पर घर की बहुत दुर्दशा हो गई। बच्चे जो कामचोर वाला पार्ट हमने पढ़ा है तो उसी के बारे में ये बता रहा है कि बच्चे जो उधम मचा रहे थे तो उससे पूरा घर अस्त व्यस्त हो गया। कामचोर कहानी के आधार पर इस बात को मतलब इसके पक्ष में आपको बताना है कि किस तरीके से घर में अव्यवस्था हो गई थी जब उन्होंने धूमधाम मचाई थी। तो यहाँ पर आंसर देख लो कि घर जो है पूरा अस्त व्यस्त हो गया था, मटकियाँ सुराइयाँ इधर उधर लुढ़क गई थी, घर के सारे बर्तन अस्त व्यस्त हो गए थे। इस तरीके से आपको जितना याद आ जाए वहाँ पर लिख कर आ जाना है, ठीक है। आगे बीसवां क्वेश्चन देखते हैं। इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा। तो जो बिलवासी था ना वो उस उसने ऐसा क्यों कहा, उसके समर्थन में आपको बताना है। तो यहाँ पर है, ऐसा कहकर वो अपनी पत्नी से चोरी करके उसके संदूक से जो रुपए निकालने की बात था वो उसे नहीं कहना चाहता था। और इसके अलावा उन्हें घर पहुंचकर उन रुपयों को यथास्थान रखने की भी थोड़ी सी जल्दी थी कि मैं इसको जो है जल्दी से जाकर वापस रख दूं ताकि मैं पकड़ में ना आऊँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपने कहानी पढ़ी होगी, उसी के आधार पर इसका आंसर आपको देना है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एक आपने जो स्वच्छ भारत और स्वस्थ भारत ये जो है इसके संबंध में चार पंक्तियाँ लिखनी है, चार लाइनें लिखनी है। और अगर आपने चार लाइनें लिख दिया, चार लाइन लिख दी तो आपको चार नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे। तो जैसे हम चार लाइनें लिख देते हैं, पहली लाइन है कि यह भारत सरकार की सराहनीय कोशिश है। दूसरी लाइन हम लिखेंगे इससे हमारा भारत स्वच्छ बनेगा। तीसरी लाइन हम लिखेंगे ये हमारा नैतिक दायित्व भी है, भाई स्वच्छ भारत बनाना, क्योंकि भारत किसका है, हमारा ही है, तो उसे स्वच्छ कौन बनाएंगे, हम ही बनाएंगे, तो ये हमारा नैतिक दायित्व भी है कि हम उसे स्वच्छ बनाएं। और फिर चौथा हम लिख देंगे कि हमें इसमें बढ़ चढ़ कर भाग लेना चाहिए। तो इस तरीके से चार पांच पॉइंट जो भी आपको याद आ जाए वो आपको लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर देखो आपको निबंधात्मक क्वेश्चन यहाँ से चालू हो जाते हैं और अगर आपने इनका उत्तर दे दिया तो आपको आठ नंबर इनके लिए मिल जाएंगे। जैसे इनका जो पहला क्वेश्चन है वो है यहाँ पर सप्रसंग, यहाँ पर देखो सप्रसंग व्याख्या करने का। अब सप्रसंग व्याख्या कैसे करते हैं उसको देखेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पर देखो कि आपके सामने दो पद्य आएंगे, ठीक है ना, दो पद्य आएंगे, तो ये आपको दोनों नहीं करने हैं, इनमें से सिर्फ एक करना है। जहाँ पर भी अथवा लिखा रहता है उसका मतलब होता है कि आपको उन दोनों में से एक ही करना है, दोनों नहीं करना है, ठीक है ना, वरना आप उसी में जो है लगे रहोगे और आपका पेपर छूट जाएगा, है ना। दोनों में से एक करना है और एक का ही आपको नंबर मिलेगा, ठीक है ना। तो अगर आपको ये आता है तो ये कर लो, अगर ये आता है तो ये कर लो, ठीक है। तो अगर हम इसको कर लेते हैं यहाँ पर, और किस तरीके से आपको सप्रसंग व्याख्या लिखनी है वो यहाँ पर देख लो अच्छे से, जैसे हम इसको कर रहे हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर प्रसंग लिखना है। क्या लिखना है? प्रसंग। प्रसंग में क्या लिखा जाता है? तो प्रसंग में लिखा जाता है आपको सबसे पहले तो आपकी जो किताब है उसका नाम याद होना चाहिए, और उसके बाद सभी जो पाठ हैं उनका नाम और वो पाठ किसने लिखे हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। तीन चीज़ें क्या क्या, आपकी किताब का नाम, आपके सभी पाठों के नाम और उन पाठों का जो लेखक हैं या कवि हैं वो कौन है, ये आपको याद होना हो जाना चाहिए, तभी आप जो है इसमें अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हो। तो प्रसंग में हम लिखते हैं कि ये पद्यांश अगर कविता है, यानी कि पद्य वाला जो भाग है, जैसे दोहे हुए, कविता हुई, तो उनमें हम लिखेंगे कि ये पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक, हमारी पाठ्यपुस्तक का नाम क्या है? वसंत भाग तीन। आपकी किताब का नाम क्या है? वसंत भाग तीन। तो उससे भगवान के डाकिए, भगवान के डाकिए क्या है? ये जो पद हैं वो भगवान के डाकिए जो आपकी कविताएं उससे लिए गए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें हमारी किताब का नाम और उस कविता का नाम, उसके बाद में उसके रचयिता कौन है, तो इसके रचयिता श्री रामधारी सिंह दिनकर है, ठीक है ना। तो प्रसंग में हमने सबसे पहले क्या लिखा कि ये जो पद्यांश है हमारी पाठ्यपुस्तक वसंत बाग तीन से भगवान के डाकिए कविता से लिया गया है और इसके रचयिता श्री रामधारी सिंह दिनकर हैं। उसके बाद इस कविता के बारे में थोड़ा सा मोटा मोटा यहाँ पर लिख देना है कि कवि ने बताया है कि पत, पत, पक्षी और जो बादल हैं वो भगवान के डा डाकिए हैं जो मुक्त भाव से विश्व बंधुत्व का संदेश एक एक देश से दूसरे देश में पहुंचा रहे हैं। तो ये थोड़ा बहुत आपको प्रसंग में लिखना है। उसके बाद में इसकी व्याख्या करनी है। व्याख्या में क्या होता है, तो व्याख्या में वो जो कविता है या फिर गद्यांश आपको मिलेगा तो उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है ना। जैसे कवि के अनुसार पक्षी और बादल भगवान के डाकिए हैं। पक्षी एक देश से दूसरे देश में घूम घूम कर और बादल जो होते हैं वो इधर से उधर घुमड़ घुमड़ कर अपने जो आपसी भाईचारा है उसका संदेश पूरे विश्व में फैला रहे हैं। कवि कह रहा है कि उनके द्वारा लाई गई जो चिट्ठियाँ हैं उनको हम तो नहीं पढ़ पाते, लेकिन जो पेड़ पौधे हैं, पानी है, पहाड़ हैं, वो उनको समझते हैं, ठीक है ना। तो ये जो पद हैं इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत उसमें बताना रहता है। तो बस इसी में आपको आठ नंबर मिल जाएंगे। तो इनको अच्छे से करके जाना और जो मैंने बताया उनको अच्छे से याद करना। उसके बाद में यहाँ पर आपको गद्य देखने को मिलेगा, गद्यांश देखने को मिलेगा। अब ये गद्यांश क्या होता है, तो जो एक तरीके से पाठ की तरह जो होता है ना, यानी कि कविता के अलावा जो होते हैं इस तरीके से, तो इनको गद्यांश बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गद्यांश। तो सबसे पहले तो आपको एक गद्यांश पढ़ना है और उसके बाद इसी गद्यांश में से कुछ प्रश्न आपसे पूछेगा तो इनका जवाब आपको दे देना है। तो यहाँ पर हम गद्यांश को नहीं पढ़ेंगे वरना वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ये मैंने पढ़ लिया है, अब आप भी इसको जैसे पढ़ लेना।
ठीक है ना। तो फिर इसमें से उत्तर कैसे लिखेंगे, सबसे पहले तो आपको ये पढ़ना है और उसके बाद में जैसे यहाँ पर पूछा है पिंड किसकी ओर तेजी से बढ़ रहा था, तो यहाँ पर देखो पहली लाइन में क्या लिखा क्या लिख रहा है कि ये पिंड तेजी से सूर्य की ओर बढ़ रहा था। तो यहाँ पर क्या पूछा है, किसकी ओर बढ़ रहा था, तो यहाँ पर लिखा हुआ है सूर्य की ओर बढ़ रहा था। तो यही सूर्य की ओर फिर आपको यहाँ पर लिख देना है। दूसरा क्वेश्चन है हमारी पृथ्वी प्रारंभ में कैसी थी, तो यहाँ पर देखो कि हमारी जो पृथ्वी है वो प्रारंभ में कैसी थी, तो ये प्रारंभ में लास्ट लाइन में देखा है कि प्रारंभ में एक आ, बड़ा आग का गोला थी। क्या थी, एक बड़ा आग का गोला, तो हमने यहाँ पर लिख दिया। तीसरा क्वेश्चन है पिंड के आकर्षण, पिंड की जो आकर्षण शक्ति है उससे किसका एक भाग टूट गया था, तो उससे सूर्य का भाग टूट गया था। यहाँ पर देखो मैंने अंडरलाइन कर रखा है, सूर्य का एक भाग क्या हुआ था, टूट कर पीछे चला गया था। लेकिन आपसे ये पूछा है कि किसका भाग टूटा था, तो सूर्य का भाग टूटा था। उसके बाद में यहाँ पर चौथा क्वेश्चन लिख रखा है कि ये जो शब्द दिए हुए हैं इनके विपरीत अर्थ वाले गद्यांश में से ढूंढकर आपको लिखने हैं। विपरीत अर्थ वाले का मतलब हो गया विलोम शब्द एक तरीके से लिखना है। तो हल्का का यहाँ पर उल्टा क्या दे रखा है, तो हल्का का उल्टा यहाँ पर दे रखा है भारी, है ना, तो भारी दे रखा है यहाँ पर देखो ये रखा, ये रहा भारी, हल्का और भारी, ठीक है ना। उसके बाद है अंत, तो अंत का यहाँ पर दे रखा है, ये प्रारंभ यहाँ पर लिखा हुआ है, तो प्रारंभ इसका उल्टा हो गया, विपरीत हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से गद्यांश आपको देखने को मिलेगा, उसको पढ़ना है और फिर उसी में से आपको उत्तर देना है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। चौबीसवां क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर आया है कि आप राजकीय उच्च सॉरी राजकीय बालिका उच्च उच्च प्राथमिक विद्यालय सज्जनपुर की छात्रा सोनिया कुमारी हैं, ठीक है ना। आपके पिताजी का स्थानांतरण जोधपुर में हो गया है, यानी कि उनका ट्रांसफ़र कहाँ पर हो गया है, जोधपुर में हो गया है। आप अपनी आगे की जो पढ़ाई है वो जोधपुर में रहकर पूरा करना चाहते हैं, तो अपने प्रधान अध्यापक जी जो आपके हेड मास्टर जी हैं, प्रधान अध्यापक जी हैं, उनको स्थानांतरण प्रमाण पत्र या शॉर्ट में कहें इनको टीसी, उसके लिए आपको प्रार्थना पत्र लिखना है। अब यहाँ पर देखो अथवा दिया हुआ है, तो या तो अगर आपको ये आ जाता है तो ये कर लो, अगर ये वो नहीं आता है तो फिर आपको यहाँ पर ये करना है, एक संवाद लिखने का आता है, तो उससे बढ़िया है आप एक एप्लीकेशन याद कर लेना, आ, वही आपको मतलब अच्छे से आप उनको लिख दोगे। तो यहाँ पर हमने उस उसी एप्लीकेशन को यहाँ पर लिखना है। और यहाँ पर याद रहे आपको कि जो क्वेश्चन में दे रखा है, जो नाम जो जगह, वही आपको लिखनी है अगर अच्छे नंबर प्राप्त करने हैं तो, ठीक है ना। तो जैसे सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, राजकीय बालिका उच्च प्राथमिक विद्यालय सज्जनपुर, जो जैसा प्रश्न में लिखा था हमने वैसा ही लिख दिया। विषय क्या लिखेंगे इसमें, विषय लिखेंगे टीसी चारने हेतु। मैंने शॉर्ट में लिखा है आपके लिए ताकि आप अच्छे से याद कर सको आपके मतलब, क्योंकि अब तो एक डेढ़ महीना ही बचा है, एक महीना एक तरीके से कर सकते हैं, तो उसी में आपको करना है। तो अगर आपको याद नहीं है तो शॉर्ट में ही उसको कर लें। उसके बाद लिखेंगे मान्यवर, नम्र निवेदन है कि मैं सोनिया कुमारी आपके विद्यालय की छात्रा हूँ। मेरे पिताजी का स्थानांतरण जोधपुर में हो गया है, अब मैं वहीं पर अध्ययन करूँगी तो या करना चाहती हूँ, है ना। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे टीसी देने की कृपा करें। आपकी आज्ञाकारी शिष्य सोनिया कुमारी, कक्षा 8। ये यहाँ पर जगह नहीं बची इसलिए कक्षा 8 को सोनिया कुमारी के नीचे आपको लिखना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपकी पूरी एप्लीकेशन या प्रार्थना पत्र हो जाता है और इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा एक निबंध। चार यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेंगे, बालिका शिक्षा, पर्यावरण प्रदूषण, इक्कीसवीं सदी का भारत, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, मतलब कोई से भी इनके अलावा कोई से भी, या ये भी आ सकते हैं, वहाँ पर चार ऑप्शन आएंगे। तो इन चार ऑप्शन में से ही आपको एक पर निबंध लिखना है। तो निबंध कैसे लिखेंगे, सबसे पहले तो जो जिस भी टॉपिक पर आपको निबंध आ जाए वो आपको हेडिंग बना के यहाँ सबसे पहले उसको बड़े बड़े अक्षरों में लिख देना है। बड़े बड़े में मतलब एक लाइन में वो पूरा हो जाए, बीच में उसको आ जाए। तो सबसे पहले जैसे मान लो हमने यहाँ पर लिख रहे हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये जो टॉपिक है इस पर हम निबंध लिख रहे हैं। तो सबसे पहले हमने इसकी हेडिंग डाल दी। उसके बाद में इसके बारे में जितना हमें याद आ जाता है उतना हम यहाँ पर लिखेंगे। जैसे सबसे पहले लिखी जाती है प्रस्तावना। प्रस्तावना मतलब उसके बारे में शुरुआत के कुछ अच्छे अच्छे एक दो पॉइंट बताने होते हैं। जैसे वर्तमान समय में भी कुछ पुरानी सोच वाले जो लोग हैं वो पुत्र को कुलदीपक यानी कि अपने परिवार का एक तरीके से कुल मान दीपक मानते हैं, उसके परिवार को बढ़ाने वाला है ना, बुढ़ापे की लाठी मानते हैं, लेकिन बेटे को मुसीबत की जड़ समझते हैं। अब ये अच्छे वाक्य थे तो हमने प्रस्तावना में इनको लिख दिया। उसके बाद में कुछ थोड़ी बहुत डिटेल हमें इसके बारे में बतानी होती है। तो जैसो जैसे यहाँ पर हमने एक टॉपिक लगा दिया, सामाजिक चेतना का प्रसार। तो समाज का सही विकास हो, लोगों में नई चेतना का प्रसार हो, इस दृष्टि से सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया है। और साथ ही सरकार लिंग परीक्षण की आ, को प्रतिबंधित करके कन्या जन्म और उसकी शिक्षा व्यवस्था का पूरा ध्यान दे रही है। हमने थोड़े बहुत इस अभियान के बारे में बता दिया। अब इस अभियान का उद्देश्य क्या है वो हमें लिखना है। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के संबंधों में हमारे जो राष्ट्रपति जी हैं, पूर्व जो राष्ट्रपति जी थे हमारे रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों को संयुक्त रूप से जून 2014 को संबोधित किया और उसी में ये जो अध्य मतलब ये था अभियान उसको चलाया था, ठीक है ना। फिर उसके बारे में उसके बाद लास्ट में उपसंहार लिखते हैं। उपसंहार का मतलब होता है कंक्लूजन, एक तरीके से उस पूरे निबंध का हमें बताना होता है। जैसे इस अभियान के माध्यम से हमारे समाज में जागरूकता के साथ ही जो रूढ़िवादी सोच है उसमें भी परिवर्तन आने लगा है और वह दिन अब दूर नहीं है जब बेटियों को समाज में सम्मानजनक स्थान प्राप्त हो, हो सकेगा ना। तो इस तरीके से आपका पूरा जो पेपर है वो यहाँ पर सोल्व हो जाता है। अब इसके बाद जो वीडियो आएगा उसमें आपको इंग्लिश का जो पूरा पेपर है उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना है। और अगर आपको इसकी पीडीएफ प्राप्त करनी है तो Teligram Channel है अपना, ये जो यूट्यूब चैनल है इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो वहाँ पर Teligram Channel का लिंक मिल जाएगा। अगर आपको डिस्क्रिप्शन वगैरह देखना नहीं आता है तो टेलीग्राम पर जाना और वहाँ पर सर्च करना जो अपने यूट्यूब चैनल का नाम है। क्या सर्च करोगे, S U N I L Sunil, फिर उसके बाद K Patan, K Patan P A T A N, और उसके बाद में इस तरीके से आप सर्च कर लोगे तो मिल जाएगा, ठीक है ना। लगभग तीन हज़ार के आसपास विद्यार्थी वहाँ पर ऑलरेडी हैं, तो आप भी उसको ज्वाइन कर लें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ये जो एक डेढ़ महीना बचा हुआ है उसमें आपको रोज़ अच्छे से पढ़ाई करनी है ताकि आप भी A plus sorry A grade बना सको और आपका भी नाम अपने स्कूल में अपने आसपास के इलाकों में हो सके, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक आप सभी को।